यह उपलब्धी हासिल करने वाली पहली भारतिये क्रिकेटर बनी थी मिताली, अब टीडट क्रिकेट को कहा अलविदा भारतिये महिला क्रिकेट टीम की स्टार खिलाडी और पूर्फ कप्तान मिताली राज ने अचानक टीडट क्रिकेट को अलविदा कह दिया है मिताली के इस फैसले ने सभी को हैरान कर दिया है मिताली भारत की पहली महिला टीडट कप्तान है वह अंतराश्ट्रिय टीडट क्रिकेट में भारत की तरफ से 2000 रन बनाने वाली पहली खिलाडी भी रही है उन्होंने ये उपलब्धी टीम इंडिया के हिट मैन रोहित शर्मा और कप्तान विराट कोहली से भी पहले हासिल की थी गवर तलब है कि मिताली ने मतीज टीडट अंतराश्ट्रिय मैचों में भारतिय टीम की कमान संभाल चुकी है उन्होंने तीन बार, 2012, 2014 और 2016, ICC महिला वर्ल्ड टीडट में भी टीम इंडिया की कप्तानी की है 36 वर्षिय मिताली ने मिताली ने अपना आख़िरी टीडट मुकाबला इसी साल 9 मार्च को गुवाहाटी में इंगलेंड के खिलाफ खेला था लेडी सचन के नाम से मशूर मिताली का भारतिय महिला चीडट क्रिकेट में अहम योगदान रहा है मिताली ने भारत के लिए 89 चीडट मुकाबले में 37.52 की औसथ से 2364 रन बनाए है टीडट में उनके नाम 17 बार अर्ध शतक दर्ज है